इस वीडियो में हम बात करेंगे class 11th accountancy के 18th chapter की ये part 3 है इस chapter का इससे पहले दो parts हम कर चुके हैं एक में हमने पूरे theory को cover किया था और दूसरे में हमने trading account के बारे में बढ़ा था इस वीडियो में हम बढ़ेंगे profit and loss account के बारे में chapter जो हम पढ़ रहे हैं वो है financial statement of soul proprietorship तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले जानते है profit and loss account होता क्या है profit and loss account में जैसे आप देख सकते हो profit और loss इन दोनों words का जिकर किया गया है तो profit किसे कहते हैं और loss किसे कहते हैं तो हमें पता है जब भी हम किसी सामान को बेचते हैं और उस जो हमारा selling price होता है वो cost price से जादा अगर होता है जितना मतलब जितना हमने लगाया किसी चीज को manufacture करने में उस से जादा में अगर बेच दिया तो जो बच गया amount हमारे पास वो हमारा profit कहलाता है अगर जितना हमने लगाया किसी product को manufacture करने में उस से कम में अगर हमने बेचा त तो simple term में profit and loss को इस तरीके से समझ लीजे, तो profit and loss account होता क्या है, एक ऐसा account होता है, एक ऐसा statement होता है, जो हर साल के end में हम बनाते हैं, कोई भी business man बनाता है, ताकि उसे पता चल सके, उसके organization ने, उसके company ने, उसके business ने profit earn किया है, या loss earn किया है, ठीक है, तो समझते है, meaning, देख in order to ascertain the excess of gains over the losses and vice versa, profit and loss account, ऐसे account को कहते हैं, जिस account में, जितने भी gains होते हैं, जितने भी losses होते हैं, उनको collect किया जाता है, उनके बारे में लिखा जाता है, जैसा जब हम trading account की जब हम बात कर रहे थे, तो हमने देखा था कि trading account में जितने भी direct expenses है, या direct incomes है, उसको हम लिखते थे, transfer करते थे, जब की profit and loss account में उल्टा होता है, इसमें indirect expenses को या indirect incomes को हम note करते हैं, तो देखे, direct expense जैसा मैंने बताया था, factory से related, या production से related expenses को direct expenses कहते थे, और उससे related incomes को direct incomes कहते थे, indirect का मतलब हो जाएगा कि ये factory से कोई related खर्चा इसमें नहीं दिखाएंगे, इसमें हम office से related खर्चे दिखाते हैं, या incomes दिखाते हैं, ठीक है, manufacturing के बाद जो process होता है, उसको बेचने के लिए जो हमें काम करना पड़ता है, office खोल के बैठना पड़ता है, उसके लिए tax देना पड़ता है, rent देना पड़ता है, office में ऐसी लगा लिया माल लो, या advertisement कर दिया, ये जितने भी indirect expenses है, product को बेचने पे जो indirectly हमारा जो खर्चा आ गया, उसको हम कहते हैं indirect expenses, और वैसे incomes को indirect incomes कहते हैं, तो profit and loss account में indirect expenses को और indirect incomes को दिखाएंगे, देखेंगे आगे चल करके कि क्या those incomes which are not directly related with manufacturing or sale of goods, वैसे expenses, वैसे खर्चे जो की directly related नहीं है manufacturing से, ठीक है, उसे indirect expense कहते हैं, ठीक है, those expenses which are not directly related with manufacturing or sale of goods, they include administrative, selling and distribution expenses, तो देखें, एक बार आपने product बना लिया, factory में product बनके तयार हो गया, तो product यानि कि raw material ला करके product बनाने तक का जितना भी expense आया, वो सब factory में खर्च हुआ, तो वो direct expense के category में आ गया, अब बात आती है उसे बेचने की, तो बेचने के लिए या उसे godon में रखने के लिए उसको बेचने के लिए और distribute करने के लिए जो खर्चा आया, जैसे आपको salary देनी पड़ी salesman को, rent देना पड़ा office का, या tax देना पड़ा, postage और stationery का खर्चा आगया, postage and stationery का खर्चा कैसे आएगा, माल लिजे आपने किसी को, किसने आपको order दिया, आपने उस order को लि depreciation हो रहा है आपके machinery का दीरे दीरे, interest pay करना पड़ रहा है माल लिजे आपने loan ले रखा है, या office की lighting का खर्चा हो गया, product के advertisement का खर्चा हो गया, pack करने का खर्चा हो गया, और बाहर ले जाने का खर्चा हो गया, बेचने के लिए जगा, carriage out word जिसे कहते हैं, यह सब आपका आ खर्चा है, और भी चीजे इसमें indirect expenses के साथ साथ losses भी हम दिखाते हैं, profit and loss account में, losses में include हम करते हैं, loss by fire को, loss by theft को, यानि की आग लग गया माल लीजे, या product में, या चोरी हो गई product, वो सब आता है अपका indirect expenses में, ठीक है, अब बात करते हैं, indirect incomes की, तो indirect incomes क्या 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 हो इसको कहेंगे, indirect income, जैसे interest आपने loan दे रखा है किसी को, उस पर interest मिल गया, या आपने share खरीद रखा है, उस पर dividend मिल गया, profit हो गया, किसी fixed asset को आपने बेचा, उस पर profit हो गया, तो ये कभी-कभी non-recring nature का होता है, तो ये profit भी आपका indirect income हो गया, और investment भी बेचने पर आपका income income निकल के आता है सामने, मालीच आपने कहीं invest कर रखा है, उस investment को आपने बेच दिया, उस investment को, तो वो आपका जो income आगया, वो indirect income के category में आएगा, और इससे आप दिखाते हो profit and loss account के credit side में, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं, features की, की profit and loss account का feature क्या-क्या होता है, क्या-क्या विशेशता हैं इस profit and loss account की, देखिए, पहला है, it is the second stage in the preparation of the final accounts, second stage क्यों है, क्योंकि पहला stage है, trading account बनाना, trading account बनाने के बाद हम बनाते है, profit and loss account, इसलिए ये second stage है, दूसरा, it is prepared at the end of the period है, हर साल के end मे हम बनाते हैं, तीसरा feature है, it shows the financial performance of an enterprise during an accounting period, एक accounting period में उस company ने, उस organization ने, उस enterprise ने किस तरीके का financial performance किया है, घाटे में चल रहा है, या profit में चल रहा है, इसका information हमें देता है, profit and loss account, उसके अलावा, accrual basis of accounting is followed in the preparation of this account, accrual basis का क्या मतलब है, accrual basis का ये मतलब है, कि जो इस साल का transaction होगा, वो इसी साल में लिख दिया जाएगा, भले ही वो पैसे मिले हो या ना मिले हो, माल लिजए आपने product बेचा, माल लिजए आपने salary, salary आपको देना है किसी employee को, तो salary आपको देनी है, salary आपने दी या नहीं दी, फिर भी आप इस स होता है, cash, expense हो या ना हो दिखाना पड़ता है, इस साल का अगर है, तो income आये ना आये, लेकिन आने वाला भी है, तो भी दिखाना पड़ता है, तो accrual basis इसको कहते है, अगर आपने concept पढ़ाओगा, तो accrual basis आपको पता होगा, फिफ्थ फीचर है, it is credited with the gross profit and income from trading account and debited with gross loss, देखिए, पहला स्टेज क्या है, financial account बनाने का सबसे पहले trading account बनाते है, तो trading account में अगर gross profit आया है, तो gross profit को दिखाते हैं, हम profit and loss account में transfer करते हैं, किदर? credit side में, लेकिन अगर trading account में loss हुआ है, तो उसे हम profit and loss account के debit side में दिखाते हैं, ठीक है, फिट से समझेए, अगर gross profit हुआ है trading account में, तो उस gross profit को हम profit and loss account के credit side में transfer कर देते हैं, लेकिन अगर gross loss हुआ है trading account बनाते समय, तो उस gross loss को profit and loss account के debit side में transfer कर देते हैं, क्यों transfer करते हैं, प होंगे उनको debit side में दिखाएंगे और जितने भी profit या income होंगे उसको credit side में दिखाते हैं next feature है balance of this account is the net profit और net loss जो balance निकल कर आता है last में profit and loss account का वो या तो net profit होगा या net loss होगा next है net profit और net loss directly affects the capital है अगर profit and loss account में net profit हो रहा है या net loss हो रहा है वो directly capital को affect करता है अगर net profit हो रहा है तो capital increase हो जाएगा अगर net loss हो रहा है तो capital decrease हो जाएगा clear है okay कि आगे बढ़ते हैं purpose या need की बात करते हैं कि profit and loss account हमें बनाना क्यूं पढ़ता है क्या जरूरत है हमें बनाने की देख लेते हैं purpose या need क्या है profit and loss account बनाने की सबसे पहला purpose है determine net profit or net loss सबसे पहले net profit या net loss जानने के लिए हम बनाते है profit and loss account दूसरा purpose क्या है comparison with previous year profit माल लिजे 2020 का आपने account बनाया और इस तलका जो profit या loss निकल के आया इस profit या loss को आप compare कर सकते हो 2019 के performance से तो ये एक फायदा हो जाता है objective ये भी रहता है profit and loss account बनाने का कि हम अपने performance को अपने काम करने के तरीके को और उसके result को compare कर सके अपने ही performance को पिछले साल से ठीक है third जो objective हो जाता है purpose हो जाता है finding details of indirect expenses जो भी आपके indirect expenses हुएं जैसे salary हो गई जैसे rent हो गया rates हो गया taxes हो गया ये सब जो हुआ interest हो गया ये सब जो हुआ ये कहां कहां पे हुआ और कितना कितना हुआ तो ये एक छोटी सी छोटी indirect expense की जो detail होती है वो हमें मिल जाती है profit and loss account बनाने से fourth need क्या है helps in preparing balance sheet जब आप balance sheet बनाने जाते हो तो आपको पता होता है net profit या net loss कितना हुआ अगर आपने profit and loss बनाया होता है तो उसके according आप balance sheet में उस profit या loss को transfer कर देते हो क्योंकि आपको पता है कि ये profit and loss का amount होता है वो आपके capital को क्या करता है अफेक्ट करता है चलिए अब बात करते है profit and loss account के performa की या फिर format की कि किस तरीके का इसका format होता है ठीक है तो दिखिए कुछ इस तरीके का होता है profit and loss account for the year ended यहाँ पर लिखा हुआ है debit side credit side particular amount particular amount debit side में सारे indirect expenses को दिखाएंगे और credit side में सारे indirect incomes को और gains को दिखाएंगे इधर indirect expenses को और loss को दिखाएंगे तो दिखते हैं क्या-काइँ सबसे पहले हमने क्या बनाया सबसे पहला stage में हमने trading account बनाया था कि gross profit या gross loss को हम transfer करेंगे profit, sorry, profit and loss account में, तो माल लेते हैं कि gross loss हुआ था, तो उसको हमने transfer कर दिया debit side में, ठीक है, to gross loss transferred from trading account, उसके बाद क्या क्या चीज़े हम indirect expense के तौर पर दिखाएंगे debit side में profit and loss account के, दिखाएंगे salaries, two salaries, two bad dates, salary का क्या मतलब, कि employee को salary देना पड़ा, bad dates का मतलब होता है, duba who are in, माल लीजे, आपने किसी, किसी व्यक्ति को पैसे दे रखे थे, आपके business ने, माल लीजे, किसी creditor के पास आपका पैसा बकाया था, sorry, किसी debtor के पास आपका पैसा बकाया था, पैसे देने बाला था, but वो क्या हो गया, insolvent हो गया, माल लीजे, वो, क्या हो गया, बिल्कुली कंगाल हो गया, तो वो आपको पैसे नहीं दे पाएगा, तो आप क्या समझोगे कि वो पैसा आपका डूप गया, तो डूप गया जो पैसा वो कहलाता है, bad dates, तो bad debts आपके लिए एक तरीके से हो गया loss तो loss को आपके दर दिखाते हो profit and loss account के debit side में तो दूसरा amount हमने ये दिखा दिया then rent आपको देना पड़ रहा है मालिजो office आपने जहां पे establish किया हुआ है उसके लिए rent देना पड़ रहा है तो वो भी debit side में जाएगा तो stationary and printing office में papers का काम होता है pens के लिए काम होता है और भी बहुत सारे stationary से related सामान आपको office में रखने पड़ते है तो वो सारे खर्चे आपके debit side में आएगे profit and loss account के then two posters and telegrams मालिजों किसी customer को आपको post करना पड़ गया या उसे telegram करना पड़ गया तो इस पे जो खर्चा है वो two posters and telegram करके दिखा देंगे debit side में उसके लाबा two legal charges legal charges जैसे कुछ tax wax देना पड़ गया office के लिए तो वो या product के advertisement के लिए कुछ भी हो सकता है legal charges तो वो भी आपको debit side में दिखा देंगे two telephone expenses office है तो obvious सी बात है कि उसमें telephone लगा होगा तो telephone लगा होगा customer से बात करने के लिए लोग उसे deal करने के लिए contract sign करने के लिए तो इन सब के लिए जितने भी telephone का खर्चा आता है वो भी आपका debit side में जाता है then two insurance premium माली जा आपने insurance करवा रखा है office का तो उसके लिए premium आपको हर मन्थ देना पड़ता है वो अभी आपका जाएगा indirect expenses के तौर पे debit side में उसके लाबा two insurance premium हाँ हो गया two business promotion expenses business promotion का क्या मतलब है कि आपने advertisement वगरा करवा लिया कहीं पे poster लगा दिया कहीं पे holdings लगवा दिया इन सबका जो खर्चा आगया वो भी आपका आगया debit side में two repairs and renewals repairs and renewals का मतलब है कि माल लीजे आपने office में AC लगवा रखा था या कोई ऐसा machine लगा रखा था water के लिए RO लगा रखा था तो इन सबके repair और renewal का जो खर्चा जाएगा वो भी debit side में चला जाएगा two depreciation machine वगरा है तो हर साल depreciation उसका लगता रहता है कुछ न कुछ amount का तो वो depreciation भी आपका profit and loss account में आता है debit side में क्योंकि ये भी तो एक तरीके से आपका खर्चा है expense है two interest आपने कहीं से loan ले रखा है उस पर interest आपको देना पढ़ रहा है तो वो आपका two interest में याद रखिएगा कि debit side में जो interest आएगा वो interest given होगा आप दे रहे होगे और अगर credit side में interest है तो वो interest received होता है और क्या क्या आएगा debit side में two sundry expenses छोटे मोटे खर्चे हो गया two convince मालीजे convince किसी को देना पढ़ गया ठीक है मालीजे आपने किसी को बुलाया काम करने के लिए office में और उसने बोला कि sir मैं convince भी लूँगा बने आने जाने का खर्चा वो भी आपका indirect expense में आपका जोड जाएगा two bank charges bank जो charge कर लेगी वो debit side में आजाएगा two general expenses, छोटे मोटे general expenses हो गया two electricity expenses, to loss by fire or theft चोरी हो गया आग लग गया उसका भी खर्चा indirect expenses में आएगा two commission, commission किसी को देना पढ़ गया मालीजे किसी ने आपका product बिखवाया राम ने आपका product बिखवाया आपने बोला था कि अगर तुम यह product बिखवा दोगे तो मैं क्या करूंगा तुमें commission दोंगा तो वो commission आपको देना पढ़ा वो वे indirect expenses में आएगा उसके लाबा to advertisement, advertisement पर जो खर्चा आया वो भी आजागा debit side में to fret and carries outward fret and carry outward मतलब है कि आपने सामान बनवा लिया वो factory में रखा है या godon में रखा हुआ है अब वो godon से बाहर ले जाना पड़ेगा बेचने के लिए तो वो जो बाहर ले जाओ के बेचने के लिए और selling पे जो खर्चा आएगा वो आपका आजाएगा indirect expenses मे to discount allowed इधर तो हमने बात कर लिए कि debit side में क्या क्या चीज़े आएगी अब बात करते है credit side में क्या क्या चीज़े आएगी तो credit side में सबसे पहले तो profit अगर हुआ है trading account में उसको transfer कर देंगे credit side में by gross profit transferred from trading account उसके अलावा by rent received आपने मान लिजे किसी और को rent पे अपना कमरा दे रखा है तो rent आगया आपके पास तो rent received में आ जाएगा credit side में ये आपके लिए income आना जाएगा discount receive आपने कहीं से discount लिया देखिए discount जब आप दे रहते तो debit side में दिखा रहते लेकिन जब आपको discount मिल रहा है तो वो आपके लिए income है और वो credit side में जाएगा commission आपने earn किया है तो वो credit side में आएगा जब आप commission दे रहते तो वो debit side में जा रहा था इसके अलाबा to interest received जब आपको interest मिल रहा है वो credit side में आएगा जब आप interest दे रहते वो आपके लिए expense था तो वो debit side में गया था bad debts recovered, bad debt जब हो गया था आपका पैसा आपने समझ लिया था कि डूब गया तो आपने debit side में दिखा लिया था लेकिन luckily हुआ कि आपका वो पैसा मिल गया आपको recover हो गया, तो आपके लिए तो ये profit हो गया income हो गया, तो ये आपको credit side में दिखा देना है buy income from investment आपने कहीं पर investment कर रखा है किसी और company में उससे जो पैसा आपको मिलता है वो आपका जाएगा credit side में, उसके अलाबा buy dividend on share समान लिजे आपने किसी company का share खरीद रखा है उसके अलाबा buy miscellaneous income, छोटे मोटे और भी जो income इदर उदर से आ रहे है, वो भी credit side में जाएंगे उसके अलाबा buy net loss, हाँ, आप देखें अब इतना amount आपने दिखा दिया credit side में इतनी चीज़े आपने दिखा दिया debit side में, और माल लिजे कि आपका credit side में तो आप income दिखाते हो तो जब आपका credit side जाधा होता है, यानि कि income जाधा है और debit side कम होता है, यानि कि जो आपका expense है, वो कम है तो जब income जाधा होगा, expense कम होगा, यानि कि credit side जाधा होगा और debit side कम होगा, इसका मतलब यह है कि आपने profit कम आया है तो अगर आपने profit earn किया है, तो यहाँ पर नीचे जो balance आएगा आपका balancing figure वो क्या आएगा, to net profit transfer to capital account आप जितने balance से आपका आया वो net profit, वो balance आप यहाँ पर लिखोगे और कहाँ पर उसको transfer करोगे, capital account में, ठीक है to net profit transfer to capital account और मालिजे कि अगर debit side जादा हो गया और credit side कम आ गया मतलब debit side जादा है, यानि कि expense जादा है और income कम है तो अब्विसी बात है, loss हो गया, तो loss भी capital account में transfer करोगे by net loss transferred to capital account, clear है profit होगा तो capital account आपका बढ़ जाएगा और loss होगा तो capital account कम हो जाएगा तो ये था format profit and loss account का अब बात करते हैं हम closing entries की, कि closing entry किस तरीके से होगी तो simple सी बात है, जितने भी चीजे debit side में दिखानी है तो उसकी entry क्या हो रही है, देखिए simple सी बात है profit and loss account debit to salary, to bad date, to rent, to stationary, to posters, to legal charges, to telephone expenses and वगेरा वगेरा ठीक है वैसे ही, जो credit side में है, उसके लिए closing entry क्या है by rent received account debit, discount received account debit, commission earned account debit, interest received account debit, फलाना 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 account debit to profit and loss account तो simple सी बात है, इस तरीके से closing entry यही है closing entry एक बार हम पढ़ भी लेते हैं, चलिए देखते है items of indirect expenses and losses are closed by transferring their balances to the debit side of profit and loss account हमें पता है कि जितने भी expenses होंगे या loss होंगे, उनको हम profit and loss account के debit side में transfer कर देंगे तो entry क्या हो जाएगी, जो हमने भी किया था पीछे वही entry है, profit and loss account debit to salary account, to rent account, to interest account, to advertising account, to bank interest account, to bank charges account, to miscellaneous expenses account and etc बहुत सारे जो भी expenses होंगे, वो 2-2-2 करके लगते जाएगे, ठीक है, तो ये होगे debit side में transfer करने का closing entry credit side में transfer करने का closing entry क्या होगा, credit side में क्योंकि हम indirect incomes को और indirect gains को या profits को दिखाते हैं, तो क्या दिखाएगे? interest received account debit, discount received account debit, bad debts recovered account debit, miscellaneous incomes account debit, to profit and loss account, clear है? तो इन दोनों entry से क्या हो जाएगा, कि आपने debit और credit side में चीज़े जो transfer करनी थी, वो आपने transfer कर दी है अब बात करते हैं, जब debit और credit side में चीज़े transfer हो गई, तो या तो profit होगा, या loss होगा, तो अगर profit हुआ है, तो entry क्या हो रही थी? प्रॉफिट हो रहा था, तो profit and loss account debit to capital account, इस तरीके से transfer करेंगे capital account में, अगर loss हुआ, तो capital account debit to profit and loss account, तो इस entry को याद कर लीजे अब हम बात करते हैं, एक illustration लेते हैं, उसके बाद हम एक question solve करते हैं, profit and loss account का, तो question पढ़ते हैं सबसे पहले, question है, illustration 17 है, ये page number आपका है, 18.28, अगर आपके पास book है, तो आप वो book खोल के बैठ जाएए, 18.28, page पे है, question number 17, simple कुछ नहीं करना है, सारे indirect expenses को debit side में रखना है, सारे indirect incomes को या gains को credit side में रखना है, और balancing figure निकाल देनी है, वह ही आपका बन जाएगा, profit and loss account, लेकिन question में आपको trading account बनाने के लिए बता, बोल रहा है, तो इसमें कुछ items होंगे, जो trading accounts में जाएंगे, कुछ items होंगे, जो profit and loss accounts में जाएंगे, तो देख लेते हैं, pass, closing entry as on 31st March 2020, पहले तो आपको journal entry करने के लिए बोल रहा है, 31st March 2020 को, also prepare trading and profit and loss account from given trial balance, इस trial balance से profit and loss account और trading account भी बनाना है, तो सबसे पहले देखते हैं कि कौन सा item कितर जाएगा, ठीक है, तो दिखिए, trading account में क्या क्या जाएगा, एक तो ये opening stock है, ये trading account में जाएगा, cash at bank कि ये balance sheet का है, capital balance sheet का है, cash in hand balance sheet का item है, machinery account ये है balance sheet का item, furniture and fitting ये सारे balance sheet के item से, ठीक है, अच्छा नहीं नहीं नहीं, रुख जाएगगइ, रुख जाए, रुख जाएगगगः, ये आपको खरीदने का दिखा रहा है, ठीक है, इसका debit हाँ, ठीक है, यह trial balance दिखंग रहा है ओके तो देख लेते हम सबसे पहले हम कर लेते हैं क्या सबसे पहले हम कर लेते हैं Closing Entry, की trading account में क्या क्या चीज़े जाएंगी और profit and loss account में क्या क्या Mont Efendimiz जाएंगी तो सबसे पहले देखते हैं यहीं, चिरा nosso stock है किदर जाएगा ये भी लिख दे हैं तो यसारे जाएगा डेबिट साइड में ये भी जाएगा के डेबिट साइड में ये जो वेजर है ये भी जाएगा ट्रेडिंग और अकाउंट के डेबिट शाइड में क्योंकि ये वेज खर्चा होता है डेय exclusion पावर एंब फ्यूल है यह भी trading account के debit side में जायेगा factory lighting वगेरा है यह भी trading account के debit side में जायेगा ठीक है उसके अलावा salary नहीं जाएगी यह जाएगा profit and loss account में अच्छा एक बात याद रखीएगा एक चीज जो होता है कि एक होता है salary and wages एक होता है wages and salary तो wages पहले आएगा तो वो जाएगा trading account में और salary पहले आएगी तो वो जाएगा profit and loss account में फिर से समझेए salary and wages किदर जाएगा profit and loss account के debit side में और wages and salary किदर जाएगी trading account के debit side में चलिए सबसे पहले हम journal entry कर लेते हैं तो salary किदर जाएगा profit and loss account के debit side में, discount allowed profit and loss account के credit side में, sorry allowed है तो debit side में, discount received ये जाएगा profit and loss account के credit side में, क्योंकि ये हमारे लिए income है, advertising जाएगा profit and loss account के debit side में, sundry office expenses profit and loss account के debit side में, sales जाएगा trading account के credit side में, और sundry debtors वगयरे, ये सब कहाँ का item है, ये सब item है हमारा balance sheet का, चलिए, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, closing entry की, तो closing entry के लिए मैंने बना रखा है, format, तो देख लेते हैं, question भी देखते चलेंगे, साथ साथ करते चलेंगे, closing entry सबसे पहले trading account का करेंगे, आपके पास I hope question है, अगर question नहीं है, तो आप book खोल के बैठ जाईए, screenshot ले लिजे, मैंने जासा बताया था, मैं बार बार question आपके सामने लाँगा नहीं, तो closing entry है, कब कर रहे हैं, सबसे पहले trading account की करेंगे, तो 2020 को ये closing entry हो रही है, 31st March को, 31st March को, तो trading account, debit to stock account, opening stock है, to purchases account, to wages account, to power and fuel account, to factory lighting account, to factory lighting account, अमांट कितना कितना है, देख लेते हैं, तो stock था 20,000 का, 20,000, उसके बाद purchases था 1,500,000, उसके बाद जो wages था, वो था 1,500,000, power and fuel था 30,000 का, 30,000, और factory lighting थी, 2,000 का, ओके, 2,000 का, तो ये total को अगर add करें, तो trading account कितने से debit हो रहा है, 3,002,000, ओके, तो यहाँ पर लिख देंगे narration, being, the direct expenses, ये देखे, जितने भी expenses सा, फैक्टर से रिलेटेर है, direct expenses, debited, to profit, sorry, to trading account, to trading account, ओके, यहाँ पर ये close हो गया, अब 31st March को ही trading account के credit side में क्या जाएगा, तो credit side में बस एक ही item था, और वो था, क्या था, वो था sales, तो फिर से लिखेंगे 31st March, 31st March, sales account, debit, to trading account, और वो कितने का था, फाइव लाइक का, फाइव लाइक का, ओके, अच्छा, एक और चीज यहाँ पर दिया गया था, जो question में मैंने, यहाँ पर, trial balance के बाहर दिया गया था, closing stock 27,000 का, तो closing stock भी कितर जाएगा, trading account के credit side में है ना, तो क्या हो जाएगा, closing stock अकाउंट, debit to trading account, तो 27,000 का यह भी है, तो यह भी लिख देते हैं, 31st March को ही, closing stock account, debit to trading account, 27,000 का, 27,000, अब अगर हम add करें, credit side को तो आता है, 5,27,000, अगर debit side को add करें, तो आता है, 3,2000, clear है, तो यहाँ पर साफ दिख रहा है कि trading account का जो credit side है, वो जादा है debit side से, तो जब debit side कम है, और credit side जादा है, यानि कि यहाँ पर profit का scene बन रहा है, तो जब profit होगा, तो हम क्या general entry pass करेंगे, trading account, debit to profit and loss account, क्या करेंगे, इसी तारीक को हम करेंगे, 31st March को ही, trading, trading account, debit to profit and loss account, कितने से, 2,25,000, ठीक है, यह difference amount आ रहा है, 2,25,000, 2,25,000, ओके, अब यह जो हो गया, यह profit and loss account के credit side में जाएगा, अब यहाँ पर आके हमारा trading account खतम हो जाता है, अब क्या हम शुरू करेंगे, profit and loss account, तो फिर से 31st March को ही entry होनी है, तो लिख देंगे, यहाँ पर trading account हमारा बन गया, ठीक है, अब हम कर रहा है, profit and loss account, same journal entry, एक ही journal में कर रहा है, 31st March, तो सबसे पहले हम closing entry करेंगे debit side का, तो debit side का closing entry क्या होता है, आपको पता है, profit and loss account, debit to expenses account, जितने भी expenses है, तो जो जो items हमें दिखाने हम दिखा देंगे, profit and loss account, debit to discount allowed, एक तो यह था, discount allowed account, उसके अलावाद two salaries account, two salaries account, इसके बाद क्या है, two advertising account, two sundry office expenses account, बस इतने ही items debit side में दिखाने वाले थे, आपके सामने question होगा, मैं उमीद कर रहा हूँ, two sundry expenses account, कितना कितना है, discount allowed जो था, हमने दिया था, वो 5,000 का था, उसके बाद salaries थी 70,000 की, advertising था 50,000 का, और sundry office expenses था 40,000 का, तो total अगर add करें, तो यह debit हो रहा है, profit and loss account कितने से, 1,65,000 से, 1,65,000, 1,65,000 से, narration दे देंगे, being indirect expenses debited to profit and loss account, अब credit side में क्या-क्या चीज़े जाएंगी, वो लिख देते हैं, तो credit side में बस एक ही item था, और वो था, discount received, तो 31st March को लिख देंगे, discount, received, account, debit, to profit and loss account, वो कितने का था, 3,000 का था, हमने, discount हमें मिला था, 3,000 का, ओके, तो अब देखिए, debit side है, 1,65,000, और credit side कितने है, 3,000, प्लस, यह जो 2,25,000, यह भी तो credit side में ही है न, profit and loss account के, तो 2,25,000 and 3,000 कितना हो गया, 2,28,000, माइनस करेंगे 1,65,000, तो हमारा 63,000 का आ रहा है, यहाँ पर profit, net profit, कितना net profit, तो net profit के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, capital account में transfer करना पड़ेगा, closing entry मेंने बताई थी, जब profit होगा, तो क्या करेंगे, profit and loss account, debit to capital account, तो 31st March को कर देंगे हम, profit and loss account, debit to net, sorry, to capital account, to capital account, कितने का 63,000, 63,000, तो यहाँ पर आके closing entry खत्म होती है, अब इन ही चीजों को हम trading account में transfer कर देंगे, profit and loss account में, तो मैंने अल्यड़ी इसका format जो होता है, वो बना के रखा हुआ है, तो देखिए, यहाँ पर है trading account और profit and loss account, तो सबसे पहले हम trading account को fill कर देंगे, trading account में क्या क्या चीज़ जाएगी, यह हमारे पास closing entry से पता चल देगा, trading account के debit side में जाएगा, stock, purchase, wages, power, fuel, factory lighting ठीक है, और credit side में क्या क्या जाएगा, एक तो जाएगा sales और एक जाएगा closing stock ठीक है, तो चलिए, आप कर देते हैं, simple, transfer कर देते हैं trading account में, तो trading account में चला जाएगा क्या क्या, two opening stock, two opening stock, 20,000, उसके अलाबा, two purchases, 1,50,000, उसके बाद, wedges, two wedges, 1,00,000, उसके बाद, two power and fuel, two power and fuel, ये चला जाएगा 30,000 का, उसके बाद, two factory lighting, two factory lighting, ये था 40,000 का, नहीं नहीं ये था, कितने का, 30,000 का, माफ करिएगा, माफ करिएगा, ये था 2,000 का, सॉर्य, 2,000 का, अब credit side में क्या जाना था, तो हम पते हैं, एक तो closing stock जाना था, एक sales जाना था, तो buy, sales, 5,000 का था, और buy, closing stock, 27,000 का था, 27,000 का, अब देखे, credit side को अगर add किया जाए, तो ये आता है, हमारा 5,27,000, और इन, इन सब को अगर add करें, debit side में, तो ये यहां तक आता है, हमारा, जो कि 2,25,000 से कम आता है, तो हमारा, क्यूंकि gross profit हुआ था, तो लिख देंगे, 2 gross profit, transferred, to profit and loss account, कितने से, 2,25,000, अब यहां पर भी add करेंगे, तो 5,27,000, आ जाएगा, तो इस तरीके से, यहां भी हमारा trading account, complete हो गया, अब हम बात करेंगे, profit and loss account की, तो जो हमारा gross profit हुआ है, उसको सबसे पहले, हम transfer कर देंगे, credit side में, तो लिख देंगे, by gross profit, अगर loss हुआ होता, तो debit side में जाता, कितना, 2,25,000, अब क्या क्या चीज़े जा नहीं है, देख लीजे, closing entry देख लेते हैं, profit and loss account के debit side में जाएगा, to discount allowed, salaries account, advertising, और sundry expenses, credit side में क्या जाएगा, सिर्फ discount received, ठीक है, और उसके अलाबा ये gross profit, तो by discount received, हमारा इधर यह आना था, by, discount, 3,000 का, अब debit side में क्या की चीज़े नहीं देख लेते हैं, तो सबसे पहले तो two salaries, 70,000 का, उसके बाद, discount allowed, discount allowed, 5,000 का, two advertising, ये आना है हमारा, advertising 50,000 का, 50,000, उसके बाद, two sundry office expenses, sundry office expenses है हमारा, 40,000 का, बस इतना ही item है, तो इधर का अगरा मैड करें total, तो आता है हमारा, 2,28,000, इधर add करें तो आता है हमारा कम, कितने से 63,000 से, तो 63 हमारा क्या हो जाएगा, to net profit, और इसको कहां transfer करेंगे, transferred, to capital, account, कितने का, 63,000, अब इसको भी add कर देंगे, तो हो जाएगा 2,28,000, तो यहाँ के हमारा, profit and loss account भी complete हो गया, तो देखा, किस तरीके से हमने, profit and loss account बनाया, और किस तरीके से हमने, trading account बनाया, तो I hope आपको समझ में, आ गया होगा, तो इस वीडियो में बस, इतना ही रहने देते हैं, profit and loss account हमने, इस वीडियो में डिसकस कर लिया, next वीडियो में हम बात करेंगे, balance sheet की, तो इतना ही इस वीडियो में, subscribe कर दीजिए, अगर नहीं किया है, तो साथ हमें, इंस्टा पे जाके, follow कर लिजिए, facebook पे जाके, हमारे page को like कर दीजिए, और like करिए, अगर अच्छा लगा तो comment करके बताईए, share करिए, मिलते हैं, तब तक घर पे रहें, सुरक्षित रहें,